Hello friends, welcome to my channel Vanita's Makeover में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में आपको Rica Wax करके दिखाऊंगी, सेल्फ आर्म्स वैक्सिंग करके दिखाऊंगी मैं। तो ये पहले मैंने वाइट चॉकलेट वैक्स ले ली है रिका रिका कंपनी की, और फर्स्ट मैंने ये एक ये ले लिया है प्री क्लींजर जेल, इसको हम पहले अप्लाई करेंगे। और सेकंड ये है आफ्टर वैक्सिंग लोशन है, ये आफ्टर वैक्स लोशन, ये ऑयल की तरह होता है, इसको ज़रूर अप्लाई करना होता है। ये जो जो चीज़ें हमें वैक्स में यूज़ करनी है वो मैं चीज़ें आपको दिखा रही हूँ। ये स्पैचुला हो गया, और ये है सीबिया कंपनी का वैक्सिंग स्ट्रिप्स है, ये ब्राउन वाली, थोड़ी मोटी वाली है, बहुत अच्छी है ये। जो पतली होती है वो जल्द जल्दी ख़राब हो जाती है। तो फर्स्ट मैं ये पहले प्री क्लींजर अप्लाई करूँगी। आपने थोड़ा सा जेल लेना है, हल्का सा, और आपने थोड़ा सा इसको ऐसे प्रेस करके अप्लाई कर लेंगे आर्म्स में। अच्छे से हम इसको अप्लाई करेंगे। इसको हम लगाने से स्किन हमारी जो है प्रिपेयर हो जाती है वैक्सिंग करने के लिए, और बहुत ड्राइनेस नहीं होती है, क्योंकि ये वैक्स जो है ये हमें बहुत ड्राई नहीं करना है स्किन को, नहीं तो काफ़ी लोगों को मैंने सुना है कि स्किन उनकी पील हो जाती है, वो इसी वजह से हो जाती है क्योंकि स्किन पे वो प्री लोशन नहीं लगाते हैं। तो प्री क्लींजर ज़रूर लगाना चाहिए। तो अब ये मैं थोड़े थोड़े बाल लेके वैक्स को अप्लाई करूँगी थोड़े थोड़े एरिया पे। हम खुद से वैक्सिंग कर रहे हैं तो हम थोड़े थोड़े एरिया पे लगा के करेंगे वैक्सिंग को अच्छे से। और ये मैं स्ट्रिप्स को अच्छे से ऐसे रख के इसके ऊपर प्रेस करूँगी और इसको अपोजिट साइड खींचूंगी मैं, क्योंकि जिस साइड हमने वैक्स लगाई है डायरेक्शन के साइड ग्रोथ की, हम उसके अपोजिट साइड स्ट्रिप्स को खींचेंगे। ये बहुत अच्छी वैक्स है, ये वाइट चॉकलेट वैक्स है, ये रिका कंपनी की। इसमें काफ़ी सारे फ्लेवर आते हैं, white chocolate, dark chocolate, aloe vera, strawberry, banana, कई सारे फ्लेवर हैं इसमें। पर ये वाइट चॉकलेट जो है ये सबसे अच्छी लगती है मुझे, और टैनिंग के लिए बहुत अच्छी है ये। बाकी आप स्किन के अकॉर्डिंग भी लगा सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी टैन रिमूव होती है इससे।
और हमने जब भी वैक्स करनी है तो हमने उसी दिन हमने कभी भी आर्म्स पे स्क्रब वगैरह नहीं करना है, नहीं तो रैशेस हो जाते हैं। अगर आपने स्क्रब करना है तो आर्म्स पे या लेग्स पे कहीं भी आप वैक्स करवा रहे हैं या बॉडी पे करवा रहे हैं तो एक दिन पहले आप उस पर स्क्रबिंग कीजिए ताकि जो अंडर रूट्स ग्रोथ है वो बाहर निकल आए और वैक्स आपकी अच्छी हो जाए। अब ये ऊपर की साइड में करूँगी। हमने जहाँ से वैक्स शुरू करनी है वो एरिया हमने पूरा कंप्लीट करना है, तभी हम दूसरे एरिया पे वैक्स करेंगे। अब जैसे मैंने नीचे से शुरू किया है तो ये पूरी लाइन मैं पहले कंप्लीट करूँगी, क्योंकि क्या होता है कि हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने पहले थोड़ी सी वैक्स यहाँ पे करी, थोड़ी ऊपर कर दी, थोड़ी नीचे कर दी, तो उससे क्या है बीच में बाल रह जाते हैं। तो इसीलिए हमने जो हमने लाइन पकड़ी है वो पूरी लाइन हमने कंप्लीट करनी है। देखिए अब कितनी टैन रिमूव हो रही है। ये टैनिंग के लिए बहुत अच्छी वैक्स है ये, और फुल ग्रोथ है मेरी। आप देख रहे होंगे मैं खुद की अपनी वैक्सिंग करके दिखा रही हूँ आपको। और इसका इस वैक्स का एक और फ़ायदा है कि ये जो बहुत छोटी ग्रोथ होती है वो भी निकल जाती है, तो ये बहुत अच्छा फ़ायदा है। जो लोग जल्दी जल्दी वैक्स करवाते हैं फिफ्टीन डेज़ में, ट्वेंटी डेज़ में, कॉलेज गर्ल्स होती हैं जो, और स्टूडेंट होते हैं। आपने वैक्स करने के बाद में कोई भी हमने इसके ऊपर सोप नहीं यूज़ करना। और अब ये मैं शोल्डर की साइड जो है ऊपर की साइड ग्रोथ है तो मैं वैक्स ऊपर की साइड लगाऊंगी और इसी तरह से मैं नीचे की साइड खींचूंगी इस टिप्स को। शोल्डर पे बहुत सारे लोगों के दाने हो जाते हैं, वो इसीलिए हो जाते हैं क्योंकि वैक्स जो है वो एक ही लाइन में जो वैक्स कर देते हैं, जैसे नीचे से शुरू किया उसी तरह पूरा कर देते हैं तो दाने हो जाते हैं, क्योंकि डायरेक्शन जो है वो गलत हो जाती है। जब हम शोल्डर पे पहुंचते हैं तो हम वैक्स ऊपर की साइड लगा के करेंगे, तो इससे दाने भी नहीं होंगे। ये देखिए स्किन कितनी स्मूथ हो गई है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि मेरे ऊपर दाने हो जाते हैं तो मैं ऊपर वैक्स नहीं कराऊंगी। वो इसीलिए हो जाते हैं क्योंकि उल्टी साइड पे अगर ग्रोथ हेड डायरेक्शन आपने गलत वैक्स लगा दी तो दाने ज़रूर निकलाएंगे। अब ये जो लाइन है पूरी वैक्स हो चुकी है। अब मैं इसके एल्बो के साइड करूँगी थोड़ा सा।
यहाँ पे हमने थोड़े थोड़े वैक्स लगा के करनी है। ये नॉर्मल वैक्स से थोड़ी सी मुश्किल होती है, क्योंकि जो नए हैं वो ये वाली वैक्स थोड़ा प्रैक्टिस हो जाए तभी करें, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा हमने मोटी लेयर नहीं लगानी वैक्स की, और ना हमने ठंडी लगानी है ना ज़्यादा गर्म, क्योंकि ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा। और अगर बाल ज़्यादा लंबे हैं, ग्रोथ ज़्यादा बड़ी है, तो थोड़े थोड़े पार्ट लेके करें ज़रूर, नहीं तो कई बार बाल टूट भी जाते हैं। ये आपको दिख रहा होगा क्लियर, टैन देखो कितनी रिमूव हो रही है अच्छी। और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। और आप मुझे कमेंट्स करके पूछिए कुछ भी, जो आपको वीडियो कोई भी आपने देख देखना पसंद करते हैं वो वो उस टॉपिक में मैं वीडियो बनाऊंगी। और मैंने और भी काफ़ी सारी वीडियोस बनाई हुई हैं, अंडर आर्म्स की, अंडर आर्म पॉलिशिंग की, होममेड पैक वगैरह की मैंने वीडियो बनाई हुई है, होममेड सीरम की बनाई हुई है। मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी दो तीन वीडियो की, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। और मेरा Vanita's Makeover चैनल पे तो आप मेरी सारी वीडियोस देखिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। प्लीज़ आप आप कमेंट्स ज़रूर कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरी वीडियोस को। और आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और कुछ भी आपके मन में क्वेश्चन है तो आप क्वेश्चन कीजिए कमेंट्स करके। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत बड़ी बात है और आप कमेंट्स करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। अब मैं ये एल्बो की साइड कर रही हूँ वैक्स।
खुद से वैक्सिंग करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इतना भी मुश्किल नहीं है। आप थोड़ा थोड़ा पार्ट लेके कीजिए। अगर आप ज़्यादा वैक्स लगा लेंगे, गर्म वैक्स लगा लेंगे तो थोड़ा मुश्किल होगा। हमने वैक्स बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करनी है और ये वैक्स थोड़ी सी ठीक ठीक सी लगानी होती है, हमें बहुत पतली नहीं लगानी, हमने बहुत ज़्यादा थिक हमने मोटी नहीं लगानी है। ये एल्बो पे हम अच्छे से लगाएंगे ताकि अच्छे से टैन रिमूव हो जाए। अब ये नीचे के साइड से लगाऊंगी मैं, क्योंकि ग्रोथ जो है वो थोड़ा सा राउंड राउंड में है एल्बो पे। अच्छे से प्रेस करेंगे ताकि टैन अच्छे से रिमूव हो जाए। ये देखिए साफ़ हो गया। ये जो स्ट्रिप्स यूज़ कर रही हूँ मैं, ये सीबिया कंपनी का यूज़ कर रही हूँ मैं। बहुत अच्छी स्ट्रिप्स है ये, थोड़ी सी काफ़ी थिक है, मतलब ये जो पतली वाली स्ट्रिप्स होती हैं वो जल्दी ख़राब हो जाती है, उसमें भूर से आने लग जाते हैं और वैक्स बहुत ज़्यादा चिपकती है। तो हमें थोड़ी अच्छी क्वालिटी की वैक्स यूज़ करनी चाहिए और वैक्सिंग स्ट्रिप्स भी अच्छी क्वालिटी की यूज़ करनी चाहिए। ये मैंने नीचे के साइड की है। जो भी एक्स्ट्रा वैक्स लगी हुई है वो सारी हम स्ट्रिप्स से अच्छे से निकाल देंगे एंड में। कहीं भी वैक्स जो लगी होती है थोड़ी सी, वैसे इससे इस सारी वैक्स निकल जाती है स्ट्रिप से। अब ये मैंने हैंड पे कर रही हूँ। हैंड पे भी अच्छे से हम वैक्स लगाएंगे ताकि टैन अच्छी रिमूव हो जाए, बाल भी निकल जाते हैं और टैन भी अच्छी रिमूव हो जाती है। इस वैक्स के बाद एक फ़ायदा, बहुत अच्छा फ़ायदा है ये कि हमारी जो स्किन है बहुत ही स्मूथ हो जाती है। अब ये आफ्टर वैक्सिंग जो लोशन है वो मैंने आपको दिखाया था ऑयल, ये मैं अप्लाई करूँगी। ये हमने वैक्स के बाद लगाना है। तीन चार पंप लेंगे हम इसको और अच्छे से थोड़ा सा प्रेस करके डब डब करके हम हैंड पे लगाएंगे। थोड़ी सी मसाज करेंगे, इससे स्किन भी स्मूथ हो जाएगी और जो एक्स्ट्रा कहीं भी थोड़ी बहुत वैक्स लगी है वो निकल जाएगी साथ के साथ। और ये वैक्स वैसे भी चिपचिप नहीं करती है, क्योंकि नॉर्मल वाली जो है वह बहुत ज़्यादा चिपचिप करती है, स्टिकी स्टिकी बहुत होती है वो।
तो आप ये वैक्स यूज़ कीजिए और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। ये देखिए आप कितना फ़र्क नज़र आ रहा है एक हैंड में और दूसरे हैंड में। तो इसी तरह से मैं अब दूसरी आर्म्स भी करके दिखाऊंगी आपको। इसी तरह मैं प्री क्लिनज़र अप्लाई करूँगी, अच्छे से अप्लाई करके। अब ये मैं वैक्स लगा रही हूँ थोड़े थोड़े करके। तो आपने थोड़े थोड़े पार्ट पे वैक्स लगानी है। इसी तरह से फुल आर्म्स हमने कर लेनी है। स्ट्रिप्स को हमने ध्यान से लगाना है, हमने उसको देख के लगाना है कि उल्टी साइड है कि ये सीधी साइड है। ये हमने थोड़े थोड़े बाल लेके निकाल लिए। अब ये वैक्स हो चुकी है मेरी। तो मैं अब लास्ट में मैं पोस्ट ऑयल लगाऊंगी। इसको डब डब करके अच्छे से हमने मसाज कर लेनी है। ये देखिए वैक्स हो चुकी है, कितना क्लीन हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.